कोरोना के नए वेरिएंट omicron के कहर ने एक बार फिर पूरी दुनिया को चिंता में डाल दिया है। सबसे पहले दक्षिण अफ्रीका में पाया गया ये वेरिएंट अब दुनिया के करीब 90 देशों तक पहुंच चुका है। भारत में भी दर्जन भर राज्यों में omicron के मामले सामने आ चुके हैं। अब ये तेजी से बढ़ रहा है। भारत में कोरोना की दूसरी लहर में कहर बरपाने वाले डेल्टा वेरिएंट से भी कई ज़्यादा तेजी से फैलने वाले omicron को लेकर चिंता गहराती जा रही है। इस बीच यूके में हुई एक स्टडी में omicron को लेकर नए खुलासे हुए हैं। खुलासे ये कि omicron बेहद तेजी से फैलता है, लेकिन इसके लक्षणों के बारे में अब तक ज़्यादा जानकारी सामने नहीं आई थी। ऐसे में इस वेरिएंट के मरीजों को लक्षण के आधार पर पहचान पाना बेहद मुश्किल हो रहा था। इसे लेकर ब्रिटेन में एक स्टडी की गई और उसमें omicron के कुछ नए लक्षणों को लेकर दावा भी किया गया है। आपको बता दें, omicron से संक्रमित लोगों में नाक से पानी आना, सिर दर्द, थकान और गला सूखने जैसे लक्षण दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब है कि omicron variant के लक्षण भी साधारण सर्दी जैसे ही हैं। omicron के लक्षणों को लेकर खुलासा चिंता बढ़ाने वाला है, क्योंकि ये सारे लक्षण सामान्य सर्दी के हैं। ऐसे में omicron होने के बाद भी लोग उसे सामान्य सर्दी समझकर उसकी अनदेखी कर सकते हैं और अनजाने में ही कई लोगों को omicron से संक्रमित कर सकते हैं, जो बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। लिहाजा ऐसे लोग जो कोरोना मरीजों के संपर्क में आए हैं या भीड़-भाड़ वाली जगह पर गए हों जहां से उन्हें कोरोना संक्रमण होने की आशंका है, वे सामान्य सर्दी को भी गंभीरता से लें और कोविड प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन करें।